स्वागत है मित्रों आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी में। नमस्कार, आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे BTC/DELED या अगर मैं बात करूं M.ED, इन सभी के तहत जो Assignment Files बनती हैं, ठीक है, जो वाइवा के दौरान हम लोगों को चेक करानी होती हैं, ठीक है, जब वाइवा होगा आपका, तो जो Assignment Files होती हैं वो कैसे बनती हैं, ठीक है, किसी जो प्रत्येक सब्जेक्ट की, मैं हर एक सब्जेक्ट को लेकर के चलूँगा और उसके Assignment File में कुछ टॉपिक्स को जो है मैं कवर करूंगा। उसके हिसाब से आप एक जो है एक ब्लूप्रिंट अपने उसमें बना सकते हैं कि कैसे आपको एक जो है Assignment File तैयार करनी है, ठीक है। तो हमारे कुछ दोस्त हैं, मित्र हैं, जिन्होंने Assignment File के बारे में जो है जानना चाहा, तो उसके उसी के संदर्भ में जो है ये वीडियो जो है बनाया जा रहा है। बाकी लोग भी जो है Assignment File के बारे में जान सकते हैं। तो इसमें आज जो Assignment File का जो सब्जेक्ट है, जो विषय है, वो है गणित, ठीक है, Mathematics. तो इसमें आप देख रहे हैं जो है यहाँ पर दो टॉपिक मैंने लिए हैं, दो मेरे प्रकरण हैं, उन्हीं टॉपिक्स पर जो है Assignment File तैयार की गई है, ठीक है, इस वीडियो में। तो आप यहाँ से आइडिया ले सकते हैं उस चीज़ों के बारे में। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले जो है गणित विषय में जो टॉपिक पहला है वो है संख्या या अंकों का ज्ञान विकसित करने हेतु सामग्री या गतिविधि, ठीक है। कहने का मतलब है कि कैसे नंबर्स को जानेंगे, कैसे अंकों का ज्ञान होगा, इसको जो है जानने के लिए कौन-कौन सी गतिविधि या सामग्री है जो प्रयोग में हम लेके लाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें जो है आप एक परिचय देंगे। आप देख सकते हैं कि फाइल किस तरीके से जो है डेकोरेट की गई है, आप इसकी डेकोरेशन पर भी ध्यान दें, ठीक है, क्योंकि आपका ये आ, एक तरीके से असेसमेंट है जो वाइवा के वाले वाल, वाइवा के उसमें जो है, तो काफ़ी कुछ पॉजिटिव जो है इम्पैक्ट पड़ेगा। और आप, अगर आप जो है एक तरीके से आ, कुछ अच्छा सा उसमें जो है ड्राइंग वगैरह कर देते हैं या जो भी है। तो फिलहाल इसमें देखते हैं जो है Mathematics के उसमें जो परिचय है वो है गणित शिक्षण का प्रारंभ संख्या बोध या गिनने से आरंभ होता है। कहने का मतलब है आपका ये इंट्रोडक्टरी पार्ट है, आप इसमें जो है अपने हिसाब से लिख सकते हैं, ठीक है। आप संख्या या उनके अंकों का ज्ञान जो है बताने जा रहे हैं, तो वहां से आप इंट्रोडक्टरी के उसमें लिख सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है कि मैं फाइल दिखाई दे रहा हूँ ऐसे कि क्या कुछ है इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। आप वो देख सकते हैं कि अंक इसमें लिखा हुआ अंक प्रदान करने के साथ ही गिनती की आवश्यकता होती है। इस प्रकार हम देखते हैं कि हमारे जीवन में संख्याओं या गिनती का विशेष महत्व है। ये जो है आपका इंट्रोडक्शन में आएगा, परिचय में आएगा। उसके बाद संख्या का अर्थ क्या होता है, ठीक है, यानी कि मीनिंग ऑफ नंबर है क्या। तो संख्या एक अंकगणितीय मान है जो एक निश्चित राशि को व्यक्त करते करने हेतु शब्द चिन्ह अथवा आकृति के द्वारा व्यक्त किया जाता है या प्रदर्शित किया जाता है। इसमें है संख्या के जन्म के विषय में विद्वानों में मतभेद है। वस्तुतः लेखन शैली के प्रादुर्भाव के साथ ही गिनती को चिन्हों व संकेतों से व्यक्त किया जाने लगा होगा। तो ये है प्रादुर्भाव की बात उसमें दिया गया है। संख्यांक का अर्थ क्या होता है, तो आप बताएंगे संख्यांक क्या है कि संख्या को प्रदर्शित करने के लिए जिन संकेतों का प्रयोग करते हैं वो संख्यांक होते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं एग्जाम्पल्स में, जो देवनागरी है जो हम लोग लिखते हैं हिंदी में जैसे संख्याएं लिखते हैं वो देवनागरी है। रोमन में हम कुछ इस तरीके से लिखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय में कुछ इस तरीके से। देवनागरी में one two three four up to nine लिखा हुआ है। रोमन में भी आपका जो है यहाँ पर एक लकीर जो है खड़ी सीधी रेखा, दूसरी खड़ी सीधी रेखा, आप रोमन अंक लिखना जानते होंगे, बिल्कुल वैसा ही है, ठीक है। आई एक्स करके ये लिखा हुआ है कैपिटल, उसमें कैपिटल आई कैपिटल एक्स, ये नाइन हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय में कुछ इस तरीके से लिखते हैं। तो ये बात हो गई जो है संख्यांक का अर्थ। आगे इसमें हम बात करते हैं संख्याओं का गिनना, ठीक है, किस तरीके से हम जो है संख्याओं को हम काउंट करते हैं। तो संख्याओं को गिनना जो है किस तरीके से अंगुलियों अंगुलियों के बीच में जो है गड्ढों को इकाइयों और जोड़ों को दहाइयों दहाई जो है माना गया है। इन सारी चीज़ों को जो है हम इसमें लिखते जाएंगे। आप इसमें Assignment File देख सकते हैं, आप उसी के हिसाब से आप अपने फाइल में लिख सकते हैं। दार्शनिक स्थान मान सिद्धांत, शून्य, ये वो, इसमें सारी चीजें जो है आपको देखने को मिल जाएंगी। बात करते हैं अंकों का स्थानीय मान के बारे में, जो प्लेस वैल्यू होती है, जिस आ, किसी संख्या में प्रत्येक स्थान के संगत अंक का जो मान होता है वो अलग अलग होता है, इसे अंक का स्थानीय मान बोलते हैं। जैसे उदाहरण, अभी कल मैंने रिलेशन प्लान बताया था जो है अंकों का स्थानीय मान, आप अंकों के स्थानीय मान को वहां से भी समझ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर संख्या लिखा हुआ है थ्री फोर सेवन सेवन में सात का स्थानीय मान बताइए, तो इसमें आप निकाल करके जो है सात के स्थानीय मान को जो है बता सकते हैं, ठीक है। ये रहा आपका दो दो उदाहरण। आगे इसमें बात करते हैं अब हम रोमन संख्या क्या है। रोमन संख्या में आप कुछ इस तरीके से लिखेंगे। यहाँ पर देखिए घड़ी बनी हुई है, आप इसको ऐसे बता सकते हैं, समझा सकते हैं, ठीक है। घड़ी बनी हुई है, इसमें one two three four up to twelve लिखा हुआ है। आप घड़ी में बता दीजिए किस तरीके से संख्या का कैसे रिप्रेजेंट करते हैं रोमन संख्या, सिंपल सा वही है। वन को कैसे कैपिटल आई लिखा हुआ है, टू को आप कैपिटल दो डबल आई करके लिखा हुआ है, ठीक है। फाइव हंड्रेड को डी से रिप्रेजेंट करते हैं, वन थाउजेंड को एम से रिप्रेजेंट करते हैं, हंड्रेड को सी से, नाइन्टी को एक्स सी से, ठीक है। ये चीजें आप बता सकते हैं रोमन संख्यांक में। आगे इसमें देखते हैं संख्या पद्धति पर आते हैं अब, ठीक है। संख्या का जो है ज्ञान विकसित करने का मतलब है आप काफी कुछ संख्या के बारे में जान चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय पद्धति क्या है जो है देवनागरी है, जो रोमन है उन सब के बारे में जान चुके हैं। बात करते हैं संख्या पद्धति नंबर सिस्टम के बारे में। तो इसका ऑलरेडी एक वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूं। यहाँ पर मैं रफली बताऊंगा कि नंबर सिस्टम है क्या। नंबर सिस्टम आपको डिटेल में जाननी है, समझनी है, उस वीडियो को आप जरूर देखें। मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के, आप वहां से उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें है कि किसी भौतिक राशियों के परिणामों का बोध कराने के लिए जिस पद्धति का प्रयोग किया जाता है उसे संख्या पद्धति बोलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्राकृतिक संख्याएं जो है वो छोटे से सबसेट में है, उसके बाद जो है उसके ऊपर है पूर्ण संख्या, उसके बाद जो बड़ा सेट है वो है पूर्ण पूर्णांक संख्याएं, ठीक है। ये आप सबसेट बना, ये आप डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन और पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन के माध्यम से बताएंगे तो वो बहुत ही बेनिफिशियल होगा आप लोगों के लिए, ठीक है। समझ में इजीली आएगा कि है क्या, तो आप डायग्राम के माध्यम से उसको बताते चले। बात करते हैं सबसे पहले इसमें प्राकृतिक प्राकृतिक संख्याएं जो है आप देख सकते हैं वस्तुओं को गिनने या आ, गिनने के लिए जिन संख्याओं का प्रयोग किया जाता है वो गणन या प्राकृतिक संख्याएं होती हैं, या कैपिटल एन से रिप्रेजेंट करते हैं, equal to one two three four five up to आगे तक, ठीक है।
प्राकृतिक संख्याओं की बात हो गई, आगे इसमें देखते हैं हम पूर्ण संख्याएं क्या होती है, होल नंबर्स क्या होती हैं। होल नंबर्स आप देख सकते हैं, जीरो को आप इंक्लूड कर दीजिए प्राकृतिक संख्याओं में, आपके होल नंबर्स आ गए। बात करते हैं पूर्णांक की यानी इंटीजर इंटीजर्स की, तो पूर्णांक में आपका माइनस भी आएगा प्लस भी आएगा, कहने का मतलब है माइनस में नंबर्स भी आएंगे प्लस में नंबर्स भी आएंगे, and zero will also be include in the integers. Okay, वो भी आपका जो है उसमें इंक्लूड होगा। बात करते हैं अब हम सम संख्याओं के बारे में, इवन नंबर्स, ऐसी संख्याएं या ऐसी प्राकृतिक संख्याएं जो दो से पूर्णतः विभाजित हो जाती हैं, जैसे इसमें लिखा हुआ है two four six eight eleven twelve sorry twelve twenty four, ये सारी संख्याएं जो है वो दो से पूर्णतः विभाजित हो जाएंगी। ऑड नंबर्स में क्या है, विषम संख्याएं, वही प्राकृतिक संख्याएं जो दो से पूर्णतः विभाजित नहीं होती हैं, वन थ्री फाइव इलेवन, ये सारी संख्याएं। बात करते हैं Rational नंबर्स की परिमेय संख्याओं के बारे में, तो इसमें वह संख्याएं जो पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिखा जा सके जिन्हें जो है, ठीक है, तो वो होती हैं परिमेय संख्याएं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं परिमेय संख्याओं के बारे में किस तरीके से इनको रिप्रेजेंट करते हैं। कैपिटल क्यू इक्वल टू लिखा हुआ है यहाँ पर, देखिए अब, ठीक है, capital Q equal to P by Q, where P and Q जो है वो पूर्णांक है, आपके पूर्ण अंक हैं, ठीक है, कहने का मतलब पूर्ण अंक है, and Q is not equal to zero, ठीक है, जीरो होगा तो इनफाइनाइट आ जाएगा आपका, अनंत आ जाएगा। इसमें लिखा हुआ है जैसे पाँच है माइनस दो है सात बटे पाँच जीरो इत्यादि जो है परिमेय संख्याएं हैं आपकी। अपरिमेय संख्याओं के बारे में बात करते हैं, Rational नंबर्स के बारे में, वह सभी संख्याएं जिन्हें पी अपॉन क्यू के फॉर्म में नहीं किया लिखा जा सकता है परिमेय संख्याएं कहलाती हैं, जैसे रूट टू है, रूट थ्री, रूट फाइव, ठीक है, ये सारी संख्याएं जो है आपकी क्या आएंगी, अपरिमेय संख्याओं में आएंगी। इसमें आगे लिखा हुआ है कि आ, वहीं पाई जो है वो भी एक अपरिमेय संख्या है, क्योंकि जो बाईस बटे सात है वो थ्री पॉइंट वन फोर पाई के लगभग बराबर है, ये भी आप बताएंगे उसमें। जितने सुटेबल एग्जाम्पल्स आपको मिल सकते हैं वो आप सभी उसमें इंक्लूड करिए। जो है अभाज्य संख्याओं के बारे में बात करते हैं जो अक्सर पूछी जाती हैं, Prime नंबर्स क्या होते हैं, ठीक है। अब कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की बात करें तो उसमें भी Prime नंबर्स काफ़ी कुछ पूछे जाते हैं। तो वह संख्याएं जो स्वयं और एक के अतिरिक्त अन्य किसी भी संख्या से विभाजित ना हो, कहने का मतलब है कोई भी संख्या है वो अपने आप से डिवाइड हो जाए और एक से डिवाइड हो जाए, उसके अलावा किसी भी संख्या से वो डिवाइड ना हो तो वो होगी आपकी Prime नंबर। यहाँ पे उदाहरण में आप देख सकते हैं दो लिखा हुआ है, दो जो है वो स्वयं यानी दो से डिवाइड हो जाएगी और एक से भी डिवाइड हो जाएगी, उसके अलावा किसी भी संख्या से डिवाइड नहीं होगी। आप सेवन को ले लीजिए, सेवन अपने आप से होगा, आप सात का सात कर सकते हैं, सेवन सेवन कैंसिल हो सकता है, या आप एक से उसको डिवाइड कर सकते हैं, उसके अलावा आप किसी भी संख्या से उसको डिवाइड नहीं कर सकते, ठीक है। तो आप उदाहरण में लिख सकते हैं इसमें दो तीन पाँच सात, और ये भी ध्यान रहे यहाँ पर जो दो लिखा हुआ है इकलौती Prime नंबर है जो कि सम संख्या है, ठीक है, बाकी सारी की सारी आपको विषम संख्याएं देखने को मिलेंगी यहाँ पर टू, ठीक है। तो इसमें क्या है कि ग्यारह एक अभाज्य संख्या है क्योंकि यह केवल एक और ग्यारह से डिवाइड होती है। बात करते हैं भाज्य संख्या के बारे में, यौगिक संख्या का जो Composite नंबर्स होते हैं वह प्राकृतिक संख्याएं जो स्वयं तथा एक के अलावा कम से कम एक अन्य संख्या से पूर्णतः विभाजित हो सके, भाज्य संख्याएं। कहने का मतलब है वहां पे था स्वयं और एक, यहाँ पर उससे थोड़ा जो है एक और संख्या से, ठीक है, एक अन्य संख्या से भी विभाजित हो जाए। जैसे इसमें चार छः आठ लिखा हुआ है तो चार स्वयं से भी डिवाइड हो जाएगी, एक से भी डिवाइड हो जाएगी और दो से भी डिवाइड हो जाएगी, ठीक है। तो ये आप उदाहरण में लिख सकते हैं। इसके बात करते हैं इसमें आगे, इसमें नोट करके एक पॉइंट लिखा हुआ है, आप इसको जरूर ध्यान दें। इस पर एक एक विशेष संख्या है जो ना तो अभाज्य संख्या है और ना ही भाज्य संख्या है, जो एक है। कोई पूर्ण संख्या जो कि एक से बड़ी हो अभाज्य अभाज्य संख्या हो सकती है, ये आप उसमें बता सकते हैं। बात करते हैं जो दस नंबर की संख्या है वो है वास्तविक संख्या। रियल नंबर्स क्या होती हैं? वह संख्याएं जो परिमेय व अपरिमेय संख्याओं का सम्मिलित रूप होती हैं वो वास्तविक संख्याएं कहलाती हैं। जो भी Rational Rational इरेशनल जो पढ़ चुके हैं उनका सम्मिलित रूप। बात करते हैं अवास्तविक संख्याओं के बारे में, तो वह संख्या जो वास्तविक नहीं होती है वो अवास्तविक होती है, सिंपल से उसमें। तो इन्हीं को हम बोलते हैं काल्पनिक या अवास्तविक संख्या। काल्पनिक संख्या भी यही होती है। जैसे एग्जांपल में हम बता सकते हैं रूट थ्री है, रूट माइनस का रूट थ्री है, इसमें रूट में माइनस का एटीन है। ये सारी संख्याएं जो है आपकी वह अवास्तविक संख्याएं हैं। तो आ, मित्रों इस वीडियो में फिलहाल हम यहीं पर रुकते हैं। आगे वाले जो है वीडियो में हम बात करेंगे भिन्न की संकल्पना विकसित करने हेतु सामग्री। ये आपका अभी Mathematics का असाइनमेंट ही चल रहा है, Assignment File के बारे में ये अंतिम टॉपिक होगा, ठीक है। आप यहाँ से भी आइडिया ले सकते हैं, तो इसके बारे में हम अपने अगले वीडियो में बात करेंगे। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।